उत्तर प्रदेश के Bulandshahr के आहार थाना क्षेत्र में एक युवक ने पहले युवती को प्रेम जाल में फंसाया और उसके साथ यौन शोषण किया। साथ ही वीडियो और फोटो भी अश्लील बना लिए। ये सभी वीडियो फोटो प्रेमी ने अपने दोस्तों को दे दिए। यह है आहान थाना क्षेत्र Bulandshahr जनपद का। इसी थाना क्षेत्र के गांव में एक युवती को पिछले जुलाई माह से उसका प्रेमी ब्लैकमेल कर रहा था, साथ ही यौन शोषण भी कर रहा था। आरोपी ने प्रेमिका के अश्लील वीडियो और फोटो बनाए और अपने दोस्तों को सोशल मीडिया पर फॉरवर्ड कर दिए। घटना की रिपोर्ट पीड़िता ने थाने में प्रेमी और उसके दोस्तों के खिलाफ दर्ज करवाई, जिसमें अंकित किया गया कि प्रेमी और उसके दोस्त दोस्तों ने भी यौन शोषण किया और घटना किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी दी। लेकिन एफआईआर दर्ज होने के बाद जब पीड़िता का Bulandshahr के जिला चिकित्सालय में मेडिकल कराने को लाया गया तो उसने मेडिकल परीक्षण कराने से इनकार कर दिया। थाना पुलिस ने पीड़िता को कोर्ट मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत किया, जहां 164 के बयान में भी पीड़िता ने घटना से इनकार करते हुए किसी के बहकावे में घटना को दर्ज कराने की बात कही। पुलिस कह रही है कि इस मामले में आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। घटना संदिग्ध प्रतीत हो रही है, फिर भी कार्रवाई की जा रही है। क्या कहना है संतोष कुमार सिंह एसएसपी Bulandshahr का, सुनिए।
देखिए, इस प्रकरण में लड़की की सूचना पर तत्काल पुलिस के द्वारा अभियोग दर्ज कर दिया गया था और अभियुक्तों को जो नामित थे हिरासत में भी ले लिया गया था, लेकिन कल लड़की ने अपना मेडिकल कराने से इनकार कर दिया और अदालत में आज उसका एक का बयान कराया गया तो एफआईआर को पूरी तरह उसने डिनाई कर दिया और कहा कि मेरे साथ किसी तरह की कोई घटना नहीं हुई है। कुछ लोगों के बहकावे में आने के कारण उसके द्वारा एफआईआर दर्ज कराई गई थी। तो फिलहाल वो घटना झूठी पाई गई है, अब उसमें वैधानिक कार्रवाई पुलिस करेगी।
ताज़ा और रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहे हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को जरूर।